Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. जैसा कि हमें मालूम है कि बीते कुछ महीनों से चाहे हमास हो गया या Hezbollah हो गया, इनके टॉप लीडर्स को बहुत ही टारगेटेड तरीके से इसराइल के द्वारा मारा गया। अगर हम स्पेसिफिकली बात कर ले सिर्फ Hezbollah के बारे में, तो जो इसके चीफ थे हसन नसरल्लाह, उसे मारा गया पहले, और जो आदमी हसन नसरल्लाह को रिप्लेस करता है हाशिम सैफुद्दीन, उसे भी मारा जाता है। और अब एक रिसेंट स्टेटमेंट आता है Hezbollah की तरफ से, जहां पे कहा जाता है कि उनके जो नए चीफ है उसका नाम है naeem qassem. जैसे ही Hezbollah के द्वारा ये डिक्लेयर किया जाता है कि naeem qassem उनके नए चीफ हैं, वैसे ही योआव गैलेंट यानी कि इसराइल के डिफेंस मिनिस्टर का एक और स्टेटमेंट आता है जहां पे योआव गैलेंट कहते हैं कि naeem qassem बस कुछ दिनों का मेहमान है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर में naeem qassem है कौन, क्या इनका बैकग्राउंड है, और साथ में कुछ और भी इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हम जानेंगे इसराइल और Lebanon के रिगार्डिंग। कुछ बातों को मैं बहुत ही साफ कर देना चाहता हूं कि एज एन इंडियन हमारे लिए बेहद जरूरी है कि हम चीजों को ना ही तो इसराइल के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, ना ही तो हम यूएस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, ना ही तो हम किसी भी तरीके से पैलेस्टीन या Lebanon के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें। जो हमारा काम है वो ये है कि हम चीजों को फैक्ट एंड फिगर के बेसिस पे देखें और बहुत ही न्यूट्रल तरीके से रह के हम चीजों को देखें और एनालाइज करें। सो जो एज पर मीडिया रिपोर्ट है उसके हिसाब से naeem qassem का जन्म Beirut में होता है साल 1953 में, और जैसा कि हमें मालूम है कि साल 1979 में Iran में इस्लामिक रेवोल्यूशन होता है। ये हो सकता है कि आप इस्लामिक रेवोल्यूशन ये वर्ड को बहुत बार सुने होंगे, लेकिन इस्लामिक रेवोल्यूशन का जो इम्पैक्ट है वो ना कि सिर्फ मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज पे पड़ा था या पड़ा है, बल्कि उन सभी देशों में पड़ा है जहां पे मुस्लिम मेजॉरिटी में रहते हैं, या और भी अगर हम स्पेसिफिक शब्दों का इस्तेमाल करें तो उन सभी देशों पे पड़ा है जहां पे एक ठीक ठाक सा पॉपुलेशन है मुस्लिम के शिया सेक्ट का। तो साल 1979 में जब इस्लामिक रेवोल्यूशन होता है तो उसका असर ना कि सिर्फ Iran पे पड़ता है, बल्कि उसका असर इराक पे पड़ता है, Lebanon पे पड़ता है, और बहुत हद तक इसका असर सऊदी अरेबिया में भी हमें देखने को मिलता है। और साथ में जब Hezbollah का फॉर्मेशन होता है साल 1982 में, तो Hezbollah के फॉर्मेशन के पीछे जो बहुत बड़ा रोल था या ताकत था वो Iran था। तो इसीलिए Hezbollah हो गया, चाहे हमास हो गया, या इसके जैसे और भी बहुत सारे ग्रुप्स हैं जो सीरिया से ऑपरेट करते हैं या इराक से ऑपरेट करते हैं, इन सभी का जो एक कॉमन एनिमी है वो है इसराइल, और इसीलिए इसराइल Iran से इतना नफरत करता है। एक बात यहाँ पे और भी मैं रखना चाहूंगा कि ये भले हो सकता है कि हमें ऊपरी तौर पे ये देखने को मिले कि इसराइल और Iran के बीच में संबंध खराब है, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी रिपोर्ट्स आते हैं जहां पे ये मालूम पड़ता है कि जो दोनों देशों के जो टॉप लीडर्स हैं उनके बीच में आपस में संबंध अच्छे हैं। और जब Hezbollah का फॉर्मेशन होता है साल 1982 में, तो उस वक्त naeem qassem का एक बहुत ही बड़ा एक्टिव रोल रहता है Hezbollah के फॉर्मेशन के पीछे, यानी कि ये Hezbollah के one of the founding members हैं। उसके बाद साल आता है 1991। इस साल में Naim Qassem को Hezbollah का सेक्रेटरी जनरल बनाया जाता है। तो लगभग ये 33 सालों से एक बहुत ही प्रोमिनेंट पोजीशन में है Hezbollah के अंदर और इनके बारे में जो मीडिया रिपोर्ट्स है उसके हिसाब से इनकी काफी अच्छी पकड़ है Hezbollah के अंदर। और मेजरली जो हमें देखने को मिलता है Hezbollah के जो लीडर्स होते हैं वो ब्लैक टर्बन में रहते हैं, लेकिन naeem qassem को जो देखा गया है या जो इनके इमेजेस हमें पब्लिक में अवेलेबल हैं उसके हिसाब से ये हर वक्त व्हाइट टर्बन में रहते हैं। इसके पीछे का लॉजिक क्या है ये तो सिर्फ naeem qassem या इनके जो क्लोज एसोसिएट्स हैं सिर्फ वही बता पाएंगे। इस मैप को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको एक रफ आइडिया मिल जाएगा जिसके हिसाब से आपको ये समझ में आ जाएगा कि Hezbollah का कंट्रोल Lebanon में कहां-कहां पड़ता है। तो मेजरली अगर आप इसको रफली समझना चाहें तो जो Hezbollah का कंट्रोल है वो Lebanon के सदर्न हिस्से पे है, यानी कि जो Hezbollah है वो शिया सेक्ट को फॉलो करने वाला है। जो पिछली बार Lebanon में जनसंख्या काउंटिंग हुआ था वो हुआ था साल 1932 में। तो उसके बाद से लेके अब तक हमारे पास एक स्पेसिफिक डेटा नहीं है जिसके मदद से हम ये कह पाएं कि आखिर में Lebanon में एग्जैक्ट क्या परसेंटेज है शिया सेक्ट को फॉलो करने वाले का या क्या परसेंटेज है क्रिश्चियंस का। लेकिन जो as per independent media reports है उसके हिसाब से कुछ 30 से लेके 35% Lebanon में क्रिश्चियंस रहते हैं, कुछ 30% के आसपास शिया सेक्ट को फॉलो करने वाले हैं और बाकी जो रिमेनिंग है वो आपके फॉलो करते हैं मुस्लिम का सुन्नी सेक्ट। तो इसीलिए भी आप लोगों ने देखा होगा कि जब Hassan Nasrallah को मारा जाता है तो कुछ लोग मिठाइयां बांट रहे थे। तो यहाँ पे जो पॉसिबिलिटीज है वो शायद ये हो सकता है कि जो मिठाइयां बांट रहे थे वो या तो क्रिश्चियंस होंगे या तो वो सुन्नी सेक्ट के फॉलोअर्स होंगे। तो यहाँ पे जो समझने वाली बात है वो ये है कि किसी भी चीज को देख के हम तुरंत रिएक्ट ना करें, बल्कि हम थोड़ा सा समय लगाएं और चीजों को इन डेप्थ हम समझने का प्रयास करें। जब साल 1948 में Israel देश का फॉर्मेशन होता है उसके पहले इन सब रीजन में जो रहते हैं लोग वो अपने आप को अरबिक क्रिश्चियन या अरबिक ज्यूइश या अरबिक मुस्लिम करके वो पुकारते थे। लेकिन जो फिलहाल का कंडीशन हो रखा है वो ये है कि लोग अपने आप को बहुत ही इंडिविजुअल तौर पे दिखाते हैं, यानी कि जो क्रिश्चियन है वो सिर्फ अपने आप को क्रिश्चियन बताना पसंद करते हैं, जो मुस्लिम है वो अपने आप को मुस्लिम कहना पसंद करते हैं। यानी कि जो उनका एक कल्चरल आइडेंटिटी था या जो उनका रूट था उस रूट से वो काफी दूर चले गए हैं। और थोड़ा सा अगर आप इतिहास के पन्ने को और पलटेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि चाहे वो सीरिया हो गया, Lebanon हो गया, इराक हो गया, इन सब रीजन में जो क्रिश्चियंस थे वो काफी सालों से वहां पे रहते हुए आ रहे थे। इनफैक्ट जो ज्यूइश का भी प्रेजेंस है इन सब एरियाज में वो भी काफी पुराना है। और साथ में ये सारे टॉपिक अपने आप में इतना कॉम्प्लेक्स है कि एक वीडियो में शायद सभी पॉइंट्स को समेट पाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है किसी के लिए भी। और जहां तक बात किया जाए Hezbollah के बारे में तो वहां के जो एरियाज है यानी कि जो सदर्न Lebanon है वो अपने आप में इतना डिस्टर्ब है कि आप भले हसन नसरल्लाह को मार दो या naeem qassem को मार दो, कुछ समय के बाद इनके पास दोबारा कोई ना कोई लीडर्स आ ही जाएंगे, क्योंकि जिस तरीके से बॉम्बिंग की जाती है या जिस तरीके से आसपास का माहौल है वो एक परफेक्ट ग्राउंड क्रिएट करता है हेट्रेड या नफरत के लिए। इनका नाम है हैरी ट्रूमन और ये यूएस के प्रेसिडेंट थे जब इसराइल को फॉर्म किया गया था, यानी कि इसराइल का जो ऑफिशियल फॉर्मेशन डे है वो है फोर्टीन्थ मई 1948। और जैसे ही इसराइल को फॉर्म किया जाता है वैसे ही सिर्फ 11 मिनट के अंदर हैरी ट्रूमन उसको रिकॉग्निशन देते हैं। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जो एक देश सबसे स्ट्रांग था वो था यूएस। तो इस चीज को अगर आप थोड़ा सा न्यूट्रल पॉइंट ऑफ व्यू से रह के देखेंगे और सोचेंगे तो आपको समझ में आएगा कि आज का जो मिडिल ईस्ट क्राइसिस है उसके पीछे कितना बड़ा इन्वॉल्वमेंट है यूनाइटेड नेशंस का, यूएस का, इसराइल का और ब्रिटिश एम्पायर का। अगर उस वक्त के सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट देश के राष्ट्रपति अगर किसी भी देश को रिकॉग्निशन देते हैं सिर्फ 11 मिनट के अंदर, तो ये बताता है कि जो प्लानिंग था वो बहुत पहले ही हो चुका था। साल 1917 से लेकर 1948 तक जो पैलेस्टीन था वो ब्रिटिश एम्पायर की कॉलोनी हुआ करती थी और ये वही टाइम पीरियड है जिस वक्त बढ़ चढ़ कर जो ज्यूइश थे उसको जो आज का पैलेस्टीन है या उन सब रीजन में उनको बुलाया गया था। तो कहने का मतलब है कि जो ज्यूइश सेटलमेंट था वो आपका 1917 से ही शुरू हो गया था और जब एक सफिशिएंट नंबर ऑफ ज्यूइश उस एरिया में आके रहने लग गए थे तब जाके फॉर्मेशन होता है स्टेट इसराइल का। और स्टेट इसराइल के फॉर्मेशन के पीछे जो ज्यूइश है या उनके जो लीडर्स हैं उनका क्या कहना है, तो उनका ये कहना है वो जो आसपास का एरिया है वो उनका हॉली लैंड है और ये एक प्रॉमिस लैंड है उनके भगवान या उनके गॉड के द्वारा। और साथ में जब ये ज्यूइश वहां पे सेटलमेंट कर रहे थे 1917 से लेकर 1948 तक, तो उस वक्त वो जो अरबिक मुस्लिम थे उनको भी भगा रहे थे और जो अरबिक क्रिश्चियंस थे उनको भी भगा रहे थे। तो स्टार्टिंग में ऐसा नहीं है कि वो उनका जो नफरत था वो सिर्फ मुस्लिम के लिए था, बल्कि उनका नफरत उन सभी लोगों के लिए था जो था जो उस एरिया में वहां पे उस वक्त रह रहे थे। तो जैसा कि मैंने बताया कि ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स मुद्दा है, तो अगर आप इसको सच में समझना चाहते हैं तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप चीज़ों को वक्त निकाल के पढ़ें और जितना अपने आप को आप न्यूट्रल रख के देखेंगे उतना ही चीज़ आपको अच्छे से समझ में आएगा। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.